मश्यूर गाई का अनुरादा पॉंजवाल को लेकर एक बहुत ही बड़ी ख़बर सामने आई जी हाँ जो सके अब जानते हैं कि कल बीते दिन अनुरादा पॉंजवाल को गहरा सद्वा लगा क्योंकि कल के दिन अनुरादा पॉंजवाल की बेते अधिते पॉंजवाल का 35 साल के उम्र में निधर हो गया लेकिन जोहाँ पर ये हाच्टा उनकी जिन्दगी में हुआ तो उसी के साथ एक और खबर सामने आई ये खबर है केरला की एक महिला की जी हां केरला की महिला ने खुद को अनुरादा पॉंजवाल की बेची बताया है और उनके खिलाप परिवारे का दालत में केस भी दर्च करवाया इत्ता ही नहीं 45 साल की सारत कर्माला मॉडेक्स ने अनुरादा पॉंजवाल और उनके पती अरुन पोडवाल से 50 करोड रुपे के हर्जदाने की भी मांगी है केरला की वहिला करमाला मोडेक्स का दावा है कि अनुरादा और उनके पती अरुन पोडवाल उनके जेविक यानि की असली माँ पापा है अनुराधा पोजवाल को लेकर करमाला मोडिक्स ने ये भी दावा किया कि साल 1974 में उनका जन्द हुआ था लेकिन जब वो केवल चार दिन की थी तब ही अनुराधा ने उन्हें पॉनांचन और अगनेस को सौब दिया था औरत ने ये भी कहा कि अनुराधा पोजवाल और उनके पती काफी बीजे होने के कारण उसकी देखभाल नहीं करना चाते थे खबरों की माने तो करमाला मोडिक्स ने ये भी बताया कि जब उनके पालक पिता पॉनांचन जिन्द की और हाथसे की जंग लड रहे थे तब ही उन्होंने ये सच बताया था कि वो उनकी नहीं बलकी अनुराधा पोजवाल की बेटी है खबरों के मताबे करमाला की पालक माता जो की भूलने की बिमारी से पीडित है इस दावे के बारे में नहीं जानती खबरों की माने तो पॉनांचन और अग्रेस के तीन बच्चे है और उन्होंने करमाला को उनकी चोथे बच्चे के रूप में पालन पोश्ण किया बताओ दे कि करमाला ने अनुराधा पोजवाल की कॉंटेक्ट करने की भी कोशच की थी लेकिन तिंगर अनुराधा पोजवाल ने उनसे बात करने से इनकार कर दिया साथ उनका नंबर भी व्लॉग कर दिया वहीं अनुराधा पोजवाल और अनुराधा पोजवाल के दो बच्चे है जिनका नाम अधित्य पोजवाल और कवीता पोजवाल है तो ये तीसरी बेटी निकला कर आज चुकी है बेते अडिते पॉनवाल के ठीक निधन बात अनुरादा पॉनवाल के जिन्दगी में जुसने करवा दिया है अनुरादा पॉनवाल के खिलाब केस भी दर्ज